दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग मुदालियर कमिशन को डिसक्स करने ही कोशिश करेंगे मतलब इसमें आपको मैं सिर्फ ब्रीफ ओवर्विव नहीं दूँगा बलकि काफी सारी चीज़ें हैं जो बताऊंगा सिर्फ आपको उपर उपर से नहीं बताऊंगा काफी सारी दीप जानकारी भी दूँगा मुदालियर कमिशन जिसे माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है इंग्लिश में हमें से कहते हैं सेकंडरी एजुकेशन कमिशन इस कमिशन को साल 1952 में बनाया गया 1952 में इसके चेर्मन थे डॉक्टर A. लक्षमन स्वामी मुदालियर इसको बनाने का रीजन ये था कि सेकंडरी एजुकेशन की हालत बहुत खराब थी इंडिया में जिस वक्त इसको बनाया गया युकि इससे पहले का जो कमिशन बना था राधा कृशन कमिशन 1948-1949 में वो फर्स एजुकेशन कमिशन था इंडिया का आफ्टर इंडिपेंडन्स लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि वो कमिशन हाईयर एजुकेशन पर फूकस करता था राधा कृशन कमिशन के जो चेर्मन थे वो डॉक्टर सर्वपली राधा कृशन थे और उस कमिशन को युनिवर्सिटी एजुकेशन कमिशन की नाम से भी जाना जाता है तो हम लोग बात कर रहे थे मुदालियर कमिशन की इसको समझने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि ये सेकंडरी एजुकेशन क्या होता है जिसकी इस कमिशन में बात की गई है एक सेकंडरी एजुकेशन होती है जो हाइयर एजुकेशन और प्राइमरी एजुकेशन जो senior primary education होती है उसके बीच में आती है 7 साल तक बच्चा पढ़ता है 6, 7, 8, 9, 10, 11 तो ये जो classes होती है जिसे बच्चा 11 की age से 17 की age तक लेता है फिर इसके बाद में senior secondary शुरू हो जाता है और college education शुरू हो जाती है तो इन्होंने क्या recommendations दी हम समझने ही कुशिश करते है लेकिन उससे पहले हम लोग ये समझने ही कुशिश करते है कि इसके अंदर कौन-कौन शामिल था इसके सदक से कौन थे हो सकता है आपसे question बन जाए डॉक्टर A. Lakshman Swami Madalya जो इसके chairman थे और Madras University के vice chancellor भी थे मैं post भी बताते जाओंगा साथ की साथ प्रिंसिबल John Christie जो Jesus College Oxford से थे मतलब विदेशी थे और Dr. K.R. Williams ये Southern Regional Education Board Atlanta के associate director थे USA में चौती थी बरूदा युनिवर्सिटी की vice chancellor Mrs. Hansa Mehta पांचवे थे technical education government और Bombay के director श्री J.A. Tarapurwala फिर उदैपुर से विद्यावण Teachers Training College के principal Dr. K.L. Shreemali ये भी शामिल थे श्री M.T. Vyas जो Bombay में New Era School के principal थे वो भी शामिल थे आटवे नमबर पे K.G. सैयदन जो Indian Government की Ministry of Education की joint secretary थे वो भी शामिल थे और principal A.N. Basu भी शामिल थे तो ये 9 members थे इन सब के अलावा Dr. S.M. धारी इस commission के assistant secretary थे तो अब यहाँ पर इस commission का integration किस ने किया था? उस वक्त के Education Minister मौलाना अबुल कलाम आजाद ने 6th October 1952 में New Delhi में इसका integration किया था इन्होंने अपनी report में सबसे पहले historical survey किया था दोस्तों डारेक्ली इन्होंने अपनी report प्रसुत नहीं की थी बलकि पहले बताया था कि आज जो हमारा secondary education के हाल है न वो कैसे हुए होंगी इन्होंने अपनी कहानी बताना शुरू की साल 1854 से जब Sir Charles Wood ने English education की popularity को बढ़ाने के लिए साल 1854 में महिलाओं की सिक्षा पर जोर देने के लिए उस वक्त के Governor General Lord Dalhoji को एक letter लिखा जिसे votes dispatch भी कहा जाता है votes dispatch of 1854 उन्होंने कहा कि primary education तो बच्चों को अपनी mother tongue में ही करवानी चाहिए और university education English में करवानी चाहिए क्योंकि वो English की popularity बढ़ाना चाहते थे इसलिए फिर उसकी बाद इन्होंने बताया hunter commission की बारे में 1882 वाले hunter commission की बारे में जो sir William Hunter की अध्यक्षता में लाया गया था तो अगर hunter commission की history आपको नहीं बताया तो hunter commission इसलिए लाया गया था क्योंकि 1857 का जो revolt हुआ था उस वक्त ब्रिटेशों की नीव हिल गई थी तो इन्होंने सूचा कि कहीं न कहीं हमें इस देश में education की सक्त जरूरत है अपना control बनाया रखने के लिए इनकी education के लिए हमें proper infrastructure डवलप करना पड़ेगा इनकी primary education पर ध्यान दिना पड़ेगा तो इसलिए hunter commission बनाया 1882 का पहले वाला फिर उन्होंने बताया university commission जो आया था 1902 में उसकी बारे में boards of secondary education आया था कलकत्ता university commission आया उसकी बारे में फिर बताया इन्होंने अपनी history को complete करते हुए university education commission 1948 के बारे में बताया तो ये सारी history बताई कि आज जो हमारा education system इतनी सारी stages से गुजर कर डवलप हुआ है आज हमारे यहाँ पर सामने पहुँचा है तो वो ऐसे-ऐसे हुआ होगा और आज की date में मतलब जिस वक्त मुदालियर कमिशन आया था उस date में Indian education का pattern कैसा था pattern ये था कि पहले आती थी pre-primary stage फिर आती थी primary या फिर post-primary stage ठीक है फिर higher elementary school फिर उसकी बाद में secondary schools higher secondary schools higher education intermediate college professional college फिर technical institutes तो इस तरह से एक pattern था जिस वक्त ये मुदालियर कमिशन बना इन्होंने बताया कि इस तरह का कुछ pattern है अभी तक जो डबलप हुआ है तो इस तरह का pattern जो है इसके अंदर इन्होंने defects गिनवाए खास तोर पर secondary education में जो defects थे उनकी बात की उनकी कहा कि इस level पर बच्चों को कुछ 0 से ज़्यादा ही bookish होने पर जोर दिया जाता है books को रटवाने पर focus किया जाता है बहुत ही strict curriculum follow करने को कहा जाता है उनकी दूसरी किसी skill पर focus नहीं किया जाता है exam का stress उनकी सिर पर बहुत ज़्यादा डाला जाता है जिसकी वज़े से वो study को enjoy नहीं करते बलकि एक बोज की तरह समझते है उपर से इनका जो syllabus है बहुत ज़्यादा overcrowded है पढ़ाने का तरीका काफी पुराना है resources की कमी है हम बस चाहते हैं कि बच्चा कैसे भी university तक पहुँच जाए इस secondary level पर हम उसका कोई विकास नहीं करना चाहते ना बच्चा इस system से निकलने के बाद समाज को कुछ दे सकता है हर class में बच्चे इतने ज्यादा भरे हुए हैं कि teachers की कमी पढ़ जाती है teachers इन बच्चों से connect नहीं कर पाता है नहीं अपनी छाप छोड़ पाता है और teachers की भरती बहुत ज्यादे जरूरी है teachers की बहुत कमी है खास करकि secondary education में ये जो कमिया गिनवार है बच्चों का interest पर कोई focus नहीं किया जाता इस secondary education की level पर आज अगर कोई school extra curriculum activities को अगर add कर भी लेता है अपने syllabus में बच्चों के syllabus में तो वो से seriously नहीं लेता कोई school तीसरा इन्होंने English को बड़ा criticize चाएज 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 ले जाने के बावजूद भी हमें बच्चों पर stress डालना है कि वो बहुत सारी languages सीखे तुम English भी सीखो और अगर तुम्हें सरकारी नौकली चाहिए तो अगर नहीं सीख सकते वो बच्चे जो बहुत सारी languages नहीं सीख सकते उन पर stress डाला जाता है कि तुम English भी सीखो अगर तुम्हें सरकारी नौकली चाहिए तो तो ऐसे करके इन्होंने कमिया गिनवाई बहुत सारे defects गिनवाए कि अभी के education system में ये ये defects हैं अभी का जो pattern है खास करके secondary education के लिए बहुत सारे defects हैं तो आप secondary education के aims क्या होने चाहिए ये बताते हैं फिर इसके बाद ये अपना खुद का pattern देते हैं जो कि clear नहीं है जिसके लिए इनका बहुत criticism हुआ है कि इन्होंने कमियाद गिनवादी लेकिन अपना कोई system नहीं दे पाए सबसे पहले ये बताते हैं कि secondary education का time क्या होना चाहिए ये लोग मानते हैं कि 11 से 17 साल की age तक यानि 7 सालों में ही बच्चे को university के लिए train कर दो इन्होंने ये बताया कि हमने जो survey किया उसके according universities खुद कहती है कि बच्चों का level वो है नहीं university वाला जो university में बच्चे आ जाते हैं कम उम्मर में ही वो level है नहीं इन्होंने कहा कि secondary education में हमें एक साल बढ़ाना होगा और college level पर इन्होंने 3 साल की degree हो इसकी बात की हमारे देश में ज़्यादर schools 11 से 14 साल के बच्चों के लिए है तो secondary education के school का विकास करना होगा मतलब school बढ़ाने पड़ेंगे ये एक बड़ी कमी है कि हमारे देश में school की कमी है को ध्यान रखना है कि इन्होंने पहले 3 years degree की बात की थी 3 years degree course की बात की थी intermediate college के future की बात की इन्होंने फिर इन्होंने बताया कि high school और higher secondary schools में हमें क्या करना चाहिए और hunter commission का हवाला देते हुए इन्होंने technical education पर बहुत ज्यादा focus किया है दोस्तों technical education का मतलब यह है कि बच्चे को skills सिखाने की बहुत जरुवत है अगर skills उसके पास में नहीं होगी तो हमेरे देश को उससे कुछ भी नहीं मिलेगा पर यह बताते हैं कि schools सिर्फ एक ही type के नहीं होने चाहिए बहुत सारे type के schools होने चाहिए कैसे? पब्लिक schools होने चाहिए, residential school होने चाहिए, day residential schools होने चाहिए, handicapped schools होने चाहिए, यह सारे schools होने चाहिए सर्फ हम normal schools क्यों रखें? कि secondary level पर हमें बच्चे को कौन सी language में सिखाना चाहिए, यह बात clear नहीं की दोस्तों इन्होंने English के बारे में इन्होंने कोई भी बात clear नहीं की, बात में कुठारी कमिशन ने बताया ठीक है, teachers के लिए भी इन्होंने training program की बात की, कि कोई अगर teacher पुराने time का लगा हुआ है तो उसकी training करवा कि हमें teaching के नए methods उसको सिखाने चाहिए teachers की training के बाद में इन्होंने problems of administration को गिनवाया जैसे जिसमें इन्होंने school buildings और equipments की बात की, कि open year schools होने चाहिए, playgrounds होने चाहिए schools के अंदर class का size कितना होना चाहिए, और दूसरे equipments क्या-क्या होने चाहिए, पढ़ाने के लिए hostels होने चाहिए, quarters होने चाहिए, staff के लिए, audio visual aids होने चाहिए, मतलब कुछ posters बगेरा vacations के बारे में बताया, छुटियों के बारे में बताया, इन सब चीजों के बारे में और last में इन्होंने finance की बात की, तो इस तरह से काफी काम किया था मुदालियर कमिशन ने, लेकिन दोस्तों कुछ कमियों की कारण इसको criticize किया जाता है तो मैं आपको बताता हूँ कि कौन-कौन से changes आए, सबसे पहले All India Advisory Board of Secondary Education form किया गया, इनकी इस report के बाद में report की बाद में ही NCC बनाया गया बच्चों के लिए, बच्चों पर English का pressure नहीं डाला गया, Mother Tong में बच्चों को पढ़ाना शुरू किया गया फिर इसकी बाद में teachers की training शुरू ही, यह बहुत बड़ी success थी कि कमियों की अगर मैं बात करूँ तो कमिया यह थी कि इन्होंने अपने curriculum को overburden कर दिया था बहुत ज्यादा diverse कर दिया था, English language के लिए कोई clear suggestion नहीं दिया और बहुती ill-defined structure था of secondary education इनका और woman education की तो कोई बात ही नहीं की गई थोड़ी बहुत बात की गई, वो भी ढंक से नहीं की गई तो इस तरह से हमें समझ में आता है कि मुदालियर कमिशन क्या था वैसे अगर detail वीडियो बनानी पड़ी तो detail भी बनाऊंगा दोस्तो इस पे पिलाल आज की इस वीडियो में सतना ही अब जब आपने ये वीडियो ख़तम कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ मुदालियर कमिशन आपको समझ में आया होगा दोसो कोठारी कमिशन पर भी मैंने एक चोटी सी वीडियो बना रखिये लेकिन डीटेल से कबर करूँआ कोठारी कमिशन को भी चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में